हेलो Friends, आज के इस वीडियो में मैं pakistaniactorhost aamirliyakathussain की लाइफ से जुड़ी कुछ खास बातें आपके साथ शेयर करूंगी, जिनका 9 जून 2022 को आगा खान विश्वविद्यालय हॉस्पिटल में 49 साल की उम्र में संदिग्ध कार्डियक अरेस्ट से उनकी मौत हो गई। आमिर लियाकत हुसैन एक एक्टर, टीवी होस्ट, राजनीतिज्ञ और हास्य अभिनेता थे। वो पाकिस्तान में बहुत ही मशहूर टीवी होस्ट के रूप में जाने जाते थे और पाकिस्तान के टाइटल 100 पॉपुलर हस्तियों में से एक थे। राजनीतिक मोर्चे पर वो पाकिस्तान की नेशनल असेंबली के सदस्य थे। उनका जन्म कराची पाकिस्तान में 5 जून 1971 में हुआ था। उन्होंने पीएचडी कर रखी थी। आमिर ने अपनी लाइफ में 3 शादियां की थी। उनकी पहली पत्नी का नाम सैयदा बुशरा इकबाल है, जो पाकिस्तान के उच्च न्यायालय में एक वकील और जियो टीवी में पूर्व निर्माता हैं, जिनसे 2020 में आमिर का तलाक हो गया। 2018 में आमिर ने सैयदा तुबा अनवर से शादी की थी, जो एक एक्ट्रेस थी, लेकिन 1.5 साल के बाद तुबा के साथ भी उनका तलाक हो गया था। इसके बाद 2022 में आमिर ने सैयदा दानिया से, जिनकी उम्र 18 साल है, उनसे शादी की, जो कि उनसे उम्र में आधी से भी ज्यादा छोटी हैं। लेकिन साल 2022 में ही दानिया ने भी उन्हें तलाक देने की अर्जी की। आमिर लियाकत के ऊपर बहुत सारे विवाद नजर में आए हैं। उनमें से एक ये भी है कि उन्होंने चुनाव में हिस्सा लेने के लिए बीए की डिग्री खरीदी थी। इसके अलावा उनकी तीसरी पत्नी ने भी उन पर ड्रग्स लेने की बात बताई थी। इसके अलावा भी बहुत सारे विवाद आमिर लियाकत हुसैन से जुड़े हुए हैं। आमिर लियाकत हुसैन करोड़ों की संपत्ति के मालिक हैं। उनके आलीशान घरों की कीमत भी करोड़ों में आती है। उन्होंने अपनी पत्नियों को भी लाखों करोड़ों की कीमत में उपहार दिए थे। आमिर लियाकत एक टीवी शो का लगभग 20 लाख रुपए चार्ज करते थे और आज वो अपने पीछे अपनी फैमिली के लिए करोड़ों की संपत्ति छोड़ गए। Friends, आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।